Hello दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel moral Vishva में। दोस्तों तो आज हम जानने वाले हैं कि OCD का treatment kya होता है। मतलब ये जो OCD की बीमारी है, जो OCD में अलग-अलग तरह के थॉट्स आते हैं, तो इन्हें डील कैसे किया जा सकता है। दोस्तों OCD से रिलेटेड ऑलरेडी हमारे चैनल पर काफ़ी सारी वीडियोस हैं, OCD क्या है, OCD कितने टाइप्स की होती है और हर एक टाइप्स का प्रॉपर ट्रीटमेंट बताया गया है उन वीडियो के अंदर। दोस्तों आप चाहें तो उस वीडियो को ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। दोस्तों आज हम किसी भी पार्टिकुलर एक OCD के बारे में बात नहीं करेंगे। आज हम बात करने वाले हैं कि ये जो ओवरऑल OCD है इसका फंडा क्या है और कैसे ये इसका ट्रीटमेंट किया जा सकता है। बेसिकली OCD हमारे ऊपर एक ही उसके पास हथियार है, वो है डर। OCD केवल और केवल डर के प्रिंसिपल पर काम करती है। मतलब वो हमारे माइंड में एक डर देता है और फिर हमें कुछ कंपल्शन करने को कहता है, मतलब हमें कुछ रिचुअल्स करने को कहता है। सपोज that OCD ने आपके मन में भगवान के बारे में कोई गलत विचार डाल दिए, अब ऐसे में आपके अंदर डर आएगा, ये डर OCD का हथियार है। फिर आप माफ़ी मांगते हैं, वो माफ़ी कंपल्शन हो जाता है। जैसे सपोज that एक पेड़ होता है, ठीक है, पेड़ कैसे चलता है? पेड़ को न्यूट्रिशन चाहिए होता है, पानी चाहिए होता है, है ना। तो पेड़ को न्यूट्रिशन मिलता है खाद और पानी से। ठीक उसी प्रकार से जो OCD है उसको न्यूट्रिशन मिलता है कंपल्शन से। मतलब अगर हम पेड़ को खाद पानी देते रहेंगे तो पेड़ और बड़ा होता जाएगा, घना होता जाएगा। ठीक उसी प्रकार से OCD का कंपल्शन अगर हम करते जाएंगे तो ये OCD का पेड़ और बड़ा होता जाएगा और घना होता जाएगा। तो अगर हम बात करें कि OCD को ख़त्म कैसे किया जा सकता है, तो दोस्तों इसका कोई दूसरा तरीका नहीं है। अगर हम आप कहें कि आप ये ना करो वो ना करो, किसी भी तरीके से OCD ठीक नहीं हो सकती। इसको ठीक करने का केवल और केवल एक ही तरीका है कि आप कंपल्शन करना बंद करो। अब दोस्तों अलग-अलग OCD में अलग-अलग तरह के कंपल्शन होते हैं। लाइक क्लीनिंग OCD में लोग हाथ धुलते हैं, रिलीजियस OCD में माफ़ी मांगते हैं, और कुछ OCD होती है जैसे रीचेकिंग वाली, उसमें लोग बार-बार रीचेक करते हैं चीज़ों को। तो ये जो कंपल्शन है लाइक रीचेक करना, माफ़ी मांगना, तो ये सब जो कंपल्शन है वो आपको करना बंद करना होता है। अब ये आप कैसे करोगे? अब दोस्तों ये कहना तो आसान है कि कंपल्शन बंद करो, पर जिसको OCD होती है, जिसको ये प्रॉब्लम होती है, उसके लिए बहुत ही मुश्किल होता है, because compulsion डर की वजह से आता है। तो एक डर जुड़ा होता है उसके साथ में, तो कंपल्शन को छोड़ना बहुत ही मुश्किल होता है इंसान के लिए। तो इसी वजह से हमें ये जो डर है सबसे पहले इसको ट्रीट करना होता है। और डर कैसे ट्रीट होगा? जब सही इन्फॉर्मेशन हमें होगी तब। तो OCD के जितने भी टाइप्स हैं उन पर ऑलरेडी हमने वीडियो बना रखी है, उनकी सही नॉलेज हमने दे रखी है, तो वो देखकर आप ये समझ सकते हैं कि जो डर है उससे आप छुटकारा पा सकते हैं। उसके बाद जैसे ही आप चीज़ों को सही समझ जाओगे, डर से आप डर पे थोड़ा कंट्रोल पा जाओगे, फिर आपका एक काम बचता है कि हमें कंपल्शन नहीं करना है। कुछ भी हो जाए हमें एक बार भी कंपल्शन नहीं करना है। आपके मन में ऐसा आएगा कि चलो एक बार कर लेते हैं यार, एक बार में क्या होता है, लेकिन आप अगर एक बार भी कंपल्शन करोगे तो वो पेड़ और घना होता जाएगा, बड़ा होता जाएगा। तो इसीलिए हमें क्या करना होता है, एक भी बार, एक भी बार कंपल्शन नहीं करना होता है। तो दोस्तों I hope ये बात आपको अच्छे से समझ में आई होगी।
OCD का बस यही एक मात्र इलाज है कि हम उसका कंपल्शन करना बंद कर दें। जब हम उसका कंपल्शन करना बंद कर देते हैं तो ये विचार या ये जो थॉट्स हैं जो ऑटोमेटिक कम होने लगते हैं, फिर कम होते होते ये पूरी तरीके से गायब हो जाते हैं, वैनिश हो जाते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको कोई डाउट है या कोई सवाल है या कुछ पूछना चाहते हैं आप, तो कमेंट बॉक्स में बिल्कुल पूछें, हम आपके सभी सवालों के जवाब देते हैं। और दोस्तों, अगर आप हमारे Whataap group में जुड़ना चाहते हैं तो आ, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगी, जहां से आप डायरेक्ट हमारे Whataap group में जुड़ सकते हैं। वहां पर आप हमसे पर्सनली भी सवाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, टेंशन, तनाव और एंजाइटी से दूर रहें। नमस्कार, जय हिंद।